मुझे लाइफ स्टाइल में ग्यांसर जैसी खातक बिमारी दवेपा लोग के सरीर में दस तक दे रही है जिसका समय रहते पता ना चला तो लोग अपनी जान से हाथ दो पैटते हैं लेकिन आजकर महिलाओं में जो सबसे अधिक बिमारी देखने को मिल रही है बिमारी है ब्रेश्ट कैंसर की जो सबसे अधिक महिलाओं में देखने को मिल भी रही जानने वा बिमारी के कारण महिलाओं को कई दिक्कतों का सामना करना पड़ता है अगर आप इस जानने वा बिम का अधिक सेवन करती हैं लेकिन इसे आपको बफूर मातार में प्रोटीन की प्राप्तित होते हैं लेकिन यह आपके ब्रेश्ट कैंसर होने के चांस को काफी अधिक बढ़ा देता है बैतर होगा महिलाएं रेड मीट का कम से कम सेवन करें इसके लावा सारे तरह कि फेट्स हानिकारक नहीं होते हैं लेकिन अगर आप प्रोस्टेट फेट्स का अधिक सेवन करती हैं तो इसे आपका ब्रेश्ट कैंसर होने की संभावनाओं में दोगुना अब्रिधी हो जाती है आपको बता दें कि प्रोस्टेट्स में बिसकिट्स आधी शामिल होते हैं तो वहीं मीठा खाना हर किसी को बसंद होता है चाहे मों महिला हो या फिर फूर्स रिकिन अगर महिलाई मीठी का अधिक सेवन करती है तो इसे महिलाओं में ब्रेश्ट कैंसर की समस्या काफी अधिक पार जाती है इसी के साथ आगया आपको बताते चले कि मार्केट में मिलावटी डूट काफी अधिक मिल रहा है लेकिन मेलाई मिलावटी डूट का सेवन करती है तो इससे उनके डियने और सेल्स को काफी खत तक नुकसान पहुंसता है और आपकी ब्रेश्ट कैंसर की संभावनाई भी काफ झाल